अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. आज की हमारी रेसिपी है बहुत ही सिंपल bagara hua dahi। ये रेसिपी में हमने पहले यहाँ पर डेढ़ कप दही लिया है। ये जो दही है ये बहुत थिक है, तो पहले हम इसको अच्छे से विस्क करके यानी इसको अच्छे से फेंट लेंगे, और क्योंकि इसमें कोई लम्स ना रहे। देखिए, जब दही को अच्छे से फेंटने के बाद अब इसमें जितना हमने दही लिया था उतना ही हम इसमें पानी शामिल करेंगे, यानी डेढ़ कप अगर आप दही लेंगे तो डेढ़ कप आप पानी शामिल करेंगे। अब इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करने के बाद भी हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए, अब दही रेडी है। तो अब इसमें हम इसके मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले ऐड करेंगे नमक, वो आपके आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड कीजिएगा आप। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डेढ़ टीस्पून, अदरक लहसुन का पेस्ट बिल्कुल थोड़ा सा, और हरा धनिया थोड़ा सा। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको अलग से रख देंगे। अब यहाँ पर हम इसके बघार की तैयारी करते हैं। बघार के लिए यहाँ पर मैंने एक पैन में दो से तीन टेबलस्पून तेल गरम कर लिया था। इसमें सबसे पहले हम इसमें ज़ीरा ऐड करेंगे, फिर राई ऐड करेंगे और फिर ऐड करेंगे थोड़ी सी सूखी लाल मिर्च और लहसुन को मैंने चॉप करके रखा था, थोड़ा सा लहसुन ऐड कर देंगे। और जब लहसुन गोल्डन ब्राउन होने आ जाएगा हल्का सा, तब सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे करी पत्ता यानी करिया पाक। और बघार जब ठंडा हो जाएगा तभी हम इसको दही पे बघारेंगे, क्योंकि अगर हम गरम-गरम बघार अगर दही पे डाल देंगे तो दही फट जाएगा, इसीलिए। तो बघार अब ठंडा हो गया है, तो चलिए चलते हैं दही को बघारते हैं। अब बिल्कुल हमारा जो bagara hua dahi है वो रेडी है। तो उम्मीद करूँगी कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। इसको दम के कीमे के साथ और कड़क तले हुए गोश्त के साथ इसको सर्व कीजिएगा। Thank you so much.